देश भर में वर्तमान हालात को देखा जाए तो कोरिना वाइरस और उससे बचाव के लिए उचित निर्देश दिये जा रहे हैं जिससे इसके संक्रमन से बचा जा सके जिसको लेकर सुप्रिम कोर्ट वहाई कोर्ट ने सभी न्यायलायों में विडियो कॉन्फरेंसिंग वी स वी सी भी प्रकार के प्रकरण में न्यायलाय आने की आविशकता नहीं है वी सी के जरिये प्रकरोणों की सुनवाई की जा रही है उन्होंने कहा कि न्यायलाय परिसर में तीन रूम तैयार किये गए हैं जिसमें से न्यायदिश गण प्रकरण की सुनवाई कर सकते हैं अपर प्रक्ष प्रकरण में रख सकते हैं. ऑर फिजिकली एड़ोकेट्स को खोट आने के ज़्रोत नहीं है. अत्यथिक महतपुर्ण प्रकणों में कोई भी एड़ोकेट्स जो हैं वो अपना मामला सम्द़ कोट के सामने वीडियो क्वरेंसिंग के माद्यम से लग सकते हैं. जिला न्याले में वीडियो कॉंफरेंसिंग की सुधा हमने दे रखी है और इसके लिए तीन रूम्स हमने सेट अप किया हैं एक रूम तो सरवर रूम में ही है हमारा और दो वीसी के रूम्स हमने और स्तापित किया हैं जहां से वीसी के मातनम से पैरवी की जा सकती है इसके अलावा ओनरेबल हाई कोट ने जिटसी मीट नाम का एक आप है जिसे प्ले स्टोर के मादन से आसाने से डाउनलोड करे सकता है उस जिटसी मीट आप के मातनम से भी वीसी बहुती सरल और सुगम है जिसमें ओडियो और वीडियो कौलिटी बहुती उच्च कोटी की है इस आप को Honorable High Court ले भी अप्रूव किया है और आप प्रेस मीडिया के माध्यम से मैं नीमत जिले के एड़ोकेट से मैं ये रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप लोग प्लीज अपने अपने स्मार्टफोन पे जिट्सी मीड डाउनलोड करें और उसके माध्यम से सम्मधित कोड से वीजी के माध्यम से आप अपने अपना पक्ष रखें इसमें आपको सिर्फ वह डाउनलोड करना है और सम्मधित कोड जो है वह आपको आपके के मात्रम से तो आप लोगों से आपके मात्रम से में यह रिक्वेस्ट करों कि अधिक सद्धिक मात्र में इसको डाउनलोड करें और विजिए आपके